हां तो क्या नाम है आपका बेटा आप कहां रहते हैं अच्छा यूपी के रहने वाले क्या हुआ था बेटा तुमको अच्छा पैरालाइस हुआ था कहां से कहां तक हुआ था पैरालाइस सीने के नीचे से दोनों पर नहीं दोलते थे अच्छा मतलब कोई हरकत नहीं थी आपके सरीर में आच्छा तो बड़ी तकलीफ मिलती होगी तुमको लेटरी जाने में और आने में चलने फिरने में कैसे चलते फिरते थे चलते पाते हैं तहां मी पापान लोग थी ना कुछ समझ पाते थे कि मेरा सरीर कहां है और कुछ मैसूस नहीं होता था छूने से और कुछ करने से तो फिर क्या किया तुमने इलाज विलाज कहां से सरू किया पहले पहले गेरा नॉम्बर 2018 को टाइक हुआ रात बारा बजे बारा बजे वहां यहां से घर से निर्ला मैं इंबुलेंस की साहिता से पहले गाटंपुर गया गाटंपुर जाने के बाद महां से अस्पताल से रिफर किया गया जिला इस्पताल कानपुर के लिए हैलट को अच्छा फिर क्या किया आपने इसके बाद वहाँ से गाउं आ गया अच्छा आने के बाद में ममी पापा ने पेपर में डाउ्टर दर्शन आयूरवेदिक का वह अएड पढ़ा इसके बाद वहां पर कोल किया इसके बाद और जेना दुग्गर्ण नाम कि महां पहुन जाचे बैदी दिये तो जाचे बैदी गई और वहां से इलाज चालू हो गया कितने दिन इलाज चालू हुआ और फैदा कब से मिलना शुरू हुआ वहां पर इलाज 15 जनवरी से हमारे दवाई आ गई थी और 15 जनवरी से दवाई चाड़ी हो चुकी थी और 8-10 दिन में वहां की दवा ने असर करना शुरू कर दिया 15 दिन में अच्छा तो अब कितने दिन हो गए इलाज चलते चलते वहां का अब काफी प्रवाव कर चुका ज अच्छा तो मतलब जो है यह डाक्टर दसन आयरुवेदिक फार्मूलेशन जाल अंदर की दवा आपको चल लए है और वहां की दवा से चमतकारिक प्रभाव हुआ कि दस दिन में आपने जो है प्रयोक किया और दस दिन के ही अंदर वह दवा ने बहुत बढ़िया असर किय और निरंतर आराम मिलता चला गया और आज करीब दो महिने हुए आप चल फिर सक रहे हैं बढ़िया अच्छी तरह से तो क्या कहना चाहते हैं आप डाक्टर दसन फार्मूलेशन अर्वल सेंटर को कि दाक्टर दसन हर्मूलेशन को यह मैं कहना चाहता हूं कि उन्होंने जीवन दान दिया और भगवान से बिंती करते हैं अच्छा चलता रहे हैं और नामों निसान बढ़ता रहे हैं धन्वार बहुत अच्छी बात है चलो आपको जो है परमातमाने इसर ने आपको नया ज प्रारफ से और आप अपना नया जीवन प्रारम करें यहीं इसर से कामना है